हेलो दोस्तों, काफ़ी बार सुबह की भागम दौड़ में हमें बिल्कुल समझ नहीं आता कि आज नाश्ते में घर में क्या बनाया जाए, क्योंकि डेली की वही समस्या होती है, ऐसा क्या बनाएं जो कि सबको पसंद आ जाए। तो मैं जो नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रही हूँ ना, शर्त लगा लेना ये सभी को पसंद आने वाली है। तो आप अपने घर में ट्राई कर सकती हो सुबह या शाम को। उसके लिए आपको एक कटोरी सूजी ले लेना है और दही लेना है एक कटोरी। एक कप सूजी है तो आधा कप के लगभग मैंने दही लिया है। दही जो है हमारा हल्का खट्टा है। अच्छे से सूजी और दही को पहले हम यहाँ मिक्स करेंगे ज़रूरत के अनुसार। फिर इसमें आपको पानी डालते हुए एकदम बढ़िया इसको एकदम फ्लफी सा बैटर बना लेना है यहाँ पर। तो दोस्तों आपके पास दही नहीं है तो आप छाछ ले लें, और छाछ नहीं है तो इसमें दो नींबू का रस डाल दें। और क्या करना है, पानी के साथ आपको इसका फिर बैटर बनाना होगा। तो इस तरीके से अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी थोड़ा गाढ़ा सा लग रहा है मुझे बैटर यहाँ पर, तो एकदम बढ़िया यहाँ थोड़ा सा पानी डाल के इस तरीके से मिक्स कर लेना कि बैटर आपका एकदम हल्का हो जाए। आप देख सकते हो एकदम बढ़िया हल्का हो चुका है। अब सूजी है तो इसको थोड़ा रेस्ट पे रखेंगे, जिससे सूजी के दाने अच्छे से फूल जाएंगे। गैस ऑन करके मैंने यहाँ पर पैन रख दिया, उसमें डालूंगी मैं थोड़ा सा, कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हो आप यहाँ पर। ऑयल गर्म होने के बाद काली वाली सरसों डाल दें एक छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच के लगभग जीरा डाल दें। सरसों और जीरे को अच्छे से यहाँ पर चटक जाने दें, फिर इसका टेस्ट जो है नाश्ते में बहुत अच्छा आता है। जब ये दोनों ही चीज़ यहाँ पर क्रैकल्स हो जाएं तो उसके बाद आपको सफ़ेद तिल लेनी है एक छोटी चम्मच के लगभग। यहाँ पर आपको गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो कर देनी है। एक प्याज ले लें, बारीक कट करके यहाँ डाल दें। मैंने आधी गाजर ली थी क्योंकि गाजर जो एक काफ़ी बड़ी थी तो आधी गाजर को ही मैंने यहाँ बारीक कट करके डाला है। थोड़ी सी शिमला मिर्च ले ली बारीक कट करके, हरी मिर्च ले ली दो, दो लाल मिर्च ले ली मैंने, क्योंकि चटपटी नहीं थी, हल्की तीखी थी, इसीलिए मैंने इतनी डाल दी। तीखा कम ज़्यादा आप आपके अकॉर्डिंग कर सकते हो। कुछ फूल गोभी रखी थी मेरे पास इन दिनों, तो मैंने उसको भी बारीक बारीक कट करके यहाँ डाल दिया। अब आपको यहाँ लहसुन डाल देना है बारीक कट के, दो तीन कली ही लें बस खाली, और साथ में अदरक को भी बारीक कट करके डालें। और एक कटोरी भरकर मैंने यहाँ हरी मटर के दाने ले लिए। तो वेजिटेबल्स की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा आपके अकॉर्डिंग यहाँ कर सकते हो। अब आपको लेना है कड़ी पत्ता, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस तड़के में। तो यहाँ पर छोटी छोटी पत्ती थी इसकी, तो मैंने कट करी नहीं, ऐसे ही डाल दी क्योंकि छोटी छोटी थी। अभी हम इसको मिक्स करेंगे तो बढ़िया से ही अच्छे से कुरकुरी सी हो जाएंगी। अब आपको यहाँ पर सभी चीज़ों को अच्छे से पकाना नहीं है, मतलब सब्जियों में क्रंच बनाए रखना है, बट हल्की सी इनको सॉफ्ट कर लेना है। वो इस तरीके से हो जाए जब आप देख सकते हो यहाँ पर सभी सब्जियां जो हद सीजी सी हो गई हैं, पूरी तरीके से पकी नहीं है और कच्ची भी ये है नहीं। तो बस गैस की फ्लेम ऑफ कर दें और मैं पास से दिखा देती हूँ। अब आपको यहाँ गैस पे से पैन को उतारने के बाद इसमें आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल देना है। साथ में इसमें हम क्या कर रहे हैं, थोड़ी सी यहाँ पर धनिया पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच से भी थोड़ा सा कम ही डालना है। अब आपको यहाँ पर थोड़ी सी इसमें हींग डाल देना है। हींग से टेस्ट और खाने को पचाने में दोनों में मदद करती है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें, तो दो चम्मच के लगभग मैंने नमक लिया है और नमक जो है पूरा ख़त्म हो गया, तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से डाल दिया था। अच्छे से मिक्स कर देना है। जब आपके मसाले ठंडे हो जाए ना उसके बाद ही मिक्स करें, वरना जल जाते हैं। अब आपको यहाँ पर जो सूजी है ना उसको यहाँ खोल के देख लेना है, अच्छे से फूल जाती है वो।
यहाँ पर सभी चीज़ों को मैंने ठंडा करने के बाद ही डाला है, उसके बाद पहले नहीं डालें, मतलब गरम गरम में ना डालें, ठंडी हो जाए उसी के बाद इसमें आपको ऐड करनी है और अच्छे से मिक्स कर लेनी है बेटर में। तो एकदम बढ़िया tasty नाश्ता बनेगा आपका। तो यहाँ पर मैं बढ़िया तरीके से इसको मिक्स कर रही हूँ। दोस्तों आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। गैस ऑन करके मैंने यहाँ पेन रख लिया है, उसमें हल्का सा ही ऑयल लगाना है थोड़ा सा, क्योंकि हमने तड़का ऑलरेडी इसमें लगा रखा है जो कि टेस्ट को काफ़ी अच्छा बढ़ाता है। अब आपको यहाँ एक चम्मच बेटर लेना है और उसको अच्छे से पतला पतला फैला लेना, कुछ इस तरीके से। पूरे ही पेन में मैंने यहाँ अच्छे से फैला दिया। जब ये थोड़ा सा अच्छे से सीख जाएगा, बेटर हाथों से नहीं चिपके, तो इसमें थोड़ा सा ऑयल और लगा दें और फिर आप इसको टर्न कर दें और दूसरी साइड से भी अच्छे से सिकने दें। यहाँ पर इसको सेकने में आपका बिल्कुल भी टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा, क्योंकि सब्जियों को हमने ऑलरेडी हाफ कुक कर लिया था पहले, उस वजह से यहाँ पर बहुत कम समय में नाश्ता आपका बनकर तैयार होगा और खाने में बड़ा ही लाजवाब होगा। तो दोनों साइड अच्छे से सिक जाए उसके बाद आप एक प्लेट में निकाल लें। एक बार मैं और बता देती हूँ आपके लिए, बहुत आसान है। इसको हल्का सा मोटा रखें, ज़्यादा मोटा नहीं, बहुत ही हल्का सा मोटा रखना है, तो खाने में tasty लगेगा। दोस्तों आज थोड़ी मेरी तबीयत ख़राब सी हो रही थी, तो सांस जो है ऊपर नीचे हो रही थी। एक तो दिन बहुत छोटे छोटे हो गए, काम ज़्यादा हो जाता है, उस वजह से मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। तो मेरी आवाज़ में भी आपको आज अलग ही नज़र आएगा, तो उसके लिए थोड़ी माफ़ी मांगना चाहूँगी, वो इसको इग्नोर कर देना। और इस तरीके से आप नाश्ता अपने घर में एक बार ज़रूर बनाना। और दोनों साइड ऑयल लगाते हुए इधर भी इसको हम यहाँ सेक लेते हैं। खाने में बड़ा ही tasty लगता है, बनाने में भी कोई मेहनत नहीं होती, फटाफट बन के तैयार होता है। सुबह हो शाम हो, आप कभी भी बनाकर इसको एंजॉय कर सकते हो। और इस मौसम में तो हमें भूख वैसे भी बहुत ज़्यादा लगती है, तो ये नाश्ता जो मैं शेयर कर रही हूँ ना, ये बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगा आपके घर में। तो यहाँ पर मैं एक पीस तोड़ के भी दिखाऊंगी, मैंने दोनों साइड से बहुत अच्छे से सेका है, बहुत tasty है और बहुत ही कम मसालों से बनकर तैयार होता है, जो कि आपके घर में ऑलरेडी अवेलेबल होंगे। बाहर से कुछ नहीं लाना। जल्दी मिलूंगी कल, बाय।